हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त Pushpendra Singh, फिर से आपके सामने एक वीडियो मैं लेके आ चुका हूं। तो आज जो मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूं 3 जनवरी 2022 है, मंडे का दिन है। और आपको बताना चाहूँगा, इससे पहली वीडियो आपने देखी होगी, मैंने i phone 13 परचेज किया है, कितना कॉस्ट किया है वो सारी चीज़ें मैंने वीडियो में बताई हैं। तो अगर आप नहीं देखी है वीडियो तो आप जाके अपना चैनल पे वीडियो देख सकते हैं। और आपको मैं बता देता हूँ कि एप्पल ने अपने प्रोडक्ट में बहुत बड़ी कॉस्ट कटिंग की है। वो क्या की है वो आपको मैं बता देता हूँ। पहले एप्पल जब मैंने 2019 में अपना फ़ोन लिया था तो उसमें क्या होता था कि एक डेटा केबल आती थी, एडेप्टर आता था और साथ में आपको एयरफोन आता था। आज के टाइम में वो बंद कर दिया है कंपनी ने, सिर्फ कंपनी एडेप्टर दे रही है, डेटा केबल दे रही है, सॉरी एडेप्टर नहीं दे रही है, डेटा केबल दे रही है सिर्फ, और ना ही एयरफोन दे रही है। तो अगर एयरफोन की कॉस्ट का हम करेंगे ओरिजिनल की तो अप्रॉक्सीमेटली नाइनटीन हंड्रेड जाएगी और अप्रॉक्सीमेटली इतनी ही आपकी एडेप्टर की रहेगी, अट्ठारह सौ, उन्नीस सौ, अट्ठारह सौ, उन्नीस सौ, मोटा मोटा चार हज़ार रुपये का कंपनी ने कॉस्ट कटिंग किया है। उसका प्राइस थोड़ा बहुत कम कर दिया है, अदरवाइज़ बहुत ज़्यादा कुछ कम नहीं है। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ उसमें भी क्या किया है कंपनी ने, और एक आप मतलब चाल खेली है कि जो एग्जिस्टिंग जो एडेप्टर्स होंगे, जो मतलब प्रीवियस फ़ोन के एडेप्टर्स होंगे, उसमें वो डेटा केबल काम नहीं करेगी। मैं आपको दिखा दूंगा इसमें। तो अभी जो वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ i phone 13 के फ्रंट कैमरे से कर रहा हूँ, तो आप मेरे को कमेंट में बताइएगा कि क्वालिटी किस तरीके की आ रही है, ऑडियो क्वालिटी और अपनी जो है वीडियो क्वालिटी, जो इमेज क्वालिटी है वो कैसी आ रही है, आप मेरे को बताइएगा। तो मेरे पास अभी क्या है, मेरा अपना पुराना एडेप्टर है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि उसका किस तरीके से, और अभी करंट वाली मैं आपको वो दिखा देता हूँ। तो इसमें आप देखिएगा कि किस तरीके से है। पहले अगर एडेप्टर की बात करेंगे तो कुछ इस तरीके से मेरे पास एडेप्टर है। ये बड़ी वाली इसमें जो है अपना वो आती थी डेटा केबल, जिसको आप अपना लैपटॉप में यूज कर सकते हो, कहीं भी मतलब लैपटॉप में मेरे पास गाड़ी है उसमें भी मैं एप्पल कारप्ले ये यूज कर लेता हूँ। बट अभी जो नई वाली आई है उससे मैं यूज नहीं कर सकता। मैं वो आपको एक बार दिखा देता हूँ ओपन करके कि वो क्या है, क्योंकि डेटा केबल जो फ़ोन में लगेगी वो पोर्ट तो सेम है, बट दूसरा पोर्ट जो दिया है वो सी टाइप दिया है, तो वो आपका बिल्कुल ही डिफरेंस है, तो वो आपका नहीं लगेगा। तो आप देख पा रहे होंगे अभी मैंने ये निकाली भी नहीं है, मैंने वहाँ देखी भी नहीं थी, बट मेरे को ये पता लगा। ये तो फ़ोन में इजीली सभी में लग जाएगी, i phone 7 हो, i phone 8 हो, i phone 10 हो, 11, 12 सब में लग जाएगी। बट ये जो सी टाइप है ये आपका नहीं लगेगा, क्योंकि ये आप देख पा रहे होंगे इसका एडेप्टर अलग कर दिया है अब कंपनी ने, जो कि आपको अलग से परचेज करना ही पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों। ये डेटा केबल अभी मैंने ओपन नहीं करी है क्योंकि मेरे पास एडेप्टर भी नहीं है और मैं आज ट्राई भी कर रहा था। जो बढ़िया क्वालिटी का है, जो एप्पल से है, वो अट्ठारह सौ और उन्नीस सौ कॉस्ट कर रहा है। लोकल तो मैंने चार सौ पाँच सौ रुपये के भी देखे थे, बट उसको लेने का मेरा कोई मतलब नहीं। अगर मैं ले भी लूँगा तो उसका कोई फ़ायदा नहीं, अननेसेसरी का मेरा जो है बैटरी ही बेकार करेगा। तो मेरे को अब एडेप्टर लेना पड़ेगा जिसकी कॉस्ट अप्रॉक्सीमेटली दो हज़ार रुपये के आसपास रहेगी। तो आप भी अगर फ़ोन परचेज करने का सोच रहे हैं एप्पल का, तो ये सोच लेना कि दो हज़ार रुपये और अपनी जेब में ऐड कर लेना, और एयरफोन लोगे तो उसका दो हज़ार और, तो जितना भी कॉस्ट अभी करेगा उसमें चार हज़ार प्लस आपको करना ही पड़ेगा, तभी आप एक मतलब आई कंप्लीट i phone ले सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो कि मैंने आपको बताई हैं और कोई नहीं बताता है। तो बाकी की वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। और अगर कुछ छूट गया है मेरे से तो आप मतलब जो है उसमें बताइएगा कमेंट में। बाकी की मैं आपको एक चीज़ छूट गई है जो कि मैंने आपको नहीं दिखाया है, इसमें मैं देखिए इसको लगाऊंगा तो इसका कहीं भी कनेक्शन नहीं है, इसका एडेप्टर अलग आता है, वो मैं लूँगा जब आपके लिए स्पेशली एक वीडियो बना दूंगा। तो ये सिर्फ मैं लैपटॉप में यूज कर सकता हूँ, इधर अपना फ़ोन में लगा के, तो मैं वो भी ट्राई करूँगा, वो एक बार चेक कर लें, चेक करूँगा। चेक करने के बाद आपको भी एक बार दिखा दूंगा उसका वीडियो बना के कि ये अपना काम कर रहा है नहीं कर रहा है। अभी मैंने यूज़ नहीं किया अभी, इसलिए मैं आपको दिखा नहीं रहा हूँ, वो नेक्स्ट वीडियो में सेपरेट वीडियो में मैं आपको दिखा दूंगा। तो दोस्तों यही थी सारी चीज़ें, तो करते हैं वीडियो को यहीं पे एंड। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच.